Hello everyone, welcome to my channel Nikhaar fashion villa. तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत ट्राउज़र का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। ये दिखने में जितना हैवी है, इसको बनाना उतना ही आसान है। तो ये देखिए, उसके लिए ये हमने दो पट्टियाँ ली हैं, जिसकी जो हमने लंबाई है वो ढाई इंच रखी है। और इन पट्टियों को देखिए, ये हम एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और इसके ऊपर में सिलाई लगा देंगे। तो ये हमने दो कलर की पट्टियाँ ली हैं, तो एक दूसरे के ऊपर रख के हम इसकी किनारे पर जो है स्टिच लगा देंगे। तो ये डिज़ाइन बनाना बहुत ही आसान है, तो आप वीडियो को एंड तक देखेंगे तभी आपको ये डिज़ाइन पूरा समझ में आएगा। तो ये देखिए, ये हमने पट्टी पर सिलाई लगा दिया है। अभी हम नाखून की मदद से देखिए इस तरीके से मार्जिन को एक तरफ करेंगे और इसको इस तरीके से पलटाते हुए जो इसके तीनों साइड है खुले, वहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। तो ये हमारा मार्जिन जो है वो अंदर की तरफ हो गया है और तीनों खुली साइड पर भी हम सिलाई लगा रहे हैं। तो ऐसे ही हम अभी दूसरी पट्टी भी तैयार कर लेंगे सेम। तो ये हमारी डबल कलर हो जाएंगे, नीचे की साइड दूसरा कलर, ऊपर की साइड दूसरा कलर। तो ये हमने दोनों पट्टियाँ तैयार कर ली हैं। अभी मैं आपको इसकी चौड़ाई बता देती हूँ। इसकी चौड़ाई हमने दस इंच लिया है। अभी हम इन पट्टियों को जो है बीच में से cutting करके चार भाग कर देंगे। तो ये देखिए, ये हमारे दो पट्टियों के चार भाग हो गए हैं। अभी हमने एक स्क्वायर पीस लिया है सेम अपनी बॉटम का ही, और इसके पीछे हमने बुकरम चिपकाया है और इसकी लंबाई चौड़ाई हमने चार इंच रखा है। अभी इन पट्टियों को भी हम इसके हिसाब से कट कर देंगे, जितना हमारे स्क्वायर का साइज है इन चारों पट्टियों को भी हम उतना ही कट कर लेंगे। तो अभी हम इन पट्टियों को देखिए सेंटर में से इस तरीके से नाखून की मदद से क्रीज बनाएंगे और क्रीज बनाने के बाद इसको हम बंद वाली भाग से देखिए सेंटर में रखेंगे दोनों पट्टियों को आमने सामने और बीच में एक सिलाई लगा देंगे। तो आप इस डिज़ाइन को ध्यान से देखिएगा, बनाना बहुत ही आसान है। तो आप भी घर बैठे आसानी से इस तरीके के डिज़ाइन बना सकते हैं। तो अभी देखिए ये हमने सेंटर में सिलाई लगा दिया है और अभी हम इसको पलटाएंगे तो ये जो हमारा रेड वाला हिस्सा था नीचे वाला वो ऊपर की तरफ आ जाएगा। तो ये देखिए, ये ऊपर की तरफ हमारा triangle शेप में आ गया है कुछ। ऐसे ही हमें दूसरी साइड से भी पलटा देना है। तो हमें ऊपर की साइड में पट्टियों का जो है अपनी बॉटम का ही कलर रखना है, ताकि जब हम इनको पलटाएंगे तो ऊपर की तरफ में हमारा डार्क वाला कलर आ जाएगा। तो अभी हम ये दोनों पट्टियों को सेम सेंटर में रखते हुए सिलाई लगा देंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन के नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि मैं जो भी नई वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो ये देखिए, इन दोनों पट्टियों का भी हमने इस तरीके से triangle बना दिया है। अभी हम इसका एक्स्ट्रा मार्जिन जो है वो कट कर लेंगे।
तो अभी हमने एक्स्ट्रा मार्जिन कट करने के बाद ये हमने सेम अपनी बॉटम की फैब्रिक का पट्टी लिया है। इसकी जो लंबाई है वो हमने 1.2 इंच रखा है। तो अभी हम इस तरीके से देखिए एक किनारी फोल्ड करते हुए रखेंगे और इसके चारों तरफ में जो है हम इसको अटैच करते हुए सिलाई लगा देंगे। तो इसकी जो है हम पाइपिंग बना रहे हैं, तो हमने इस तरीके से पूरा स्क्वायर में इसको अटैच कर देना है इस पट्टी को। अभी हम एक्स्ट्रा पट्टी कट कर देंगे और एक्स्ट्रा मार्जिन भी हम कट कर देंगे। तो अभी देखिए हम इसको इस तरीके से पीछे से पलटाते हुए, हमें जितनी चौड़ी पाइपिंग चाहिए आप उसके हिसाब से इसको पलटाते हुए सिलाई लगा देना। तो इस तरीके से जो है आप अपनी पाइपिंग को बहुत ही फिनिशिंग से और बहुत ही इजी तरीके से बना सकते हैं। तो ये देखिए, ये आप अपने हिसाब से चौड़ी कितनी रखना चाहते हैं उतने हिसाब से पलटाते हुए इसमें सिलाई लगा देना है। तो हमारे ये चारों कोने जो है बहुत ही फिनिशिंग से आ जाएंगे। तो ये देखिए, ये हमारा स्क्वायर पीस अच्छे से तैयार हो गया है। अभी हम जो ये हमारा रेड कलर का धागा लेंगे सेम ऊपर के फैब्रिक का, और देखिए इस तरीके से हम ये जो हमारे triangle शेप है ना, इसको हाफ triangle वाले को हम इस तरीके से गैदर देते हुए इसको इस तरीके से सेट कर देंगे। तो ये देखिए, ये हमारे पेटल का शेप आ जाएगा और ये बहुत ही प्यारा सा फ्लावर बन के हमारा सेंटर में तैयार हो जाएगा। तो हमें इन सभी पीसेस को इसी तरीके से गैदर दे के तैयार कर लेना है, ताकि जो हमारा बीच वाला बॉटम के कलर वाला भाग है वो ऐसे दिखने लगेगा पत्ती के समान। तो इस डिज़ाइन को बनाना बहुत ही आसान है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ रहा होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना। और आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में बहुत ही खूबसूरत से ट्राउज़र और स्लीव्स के डिज़ाइन अवेलेबल है, तो आप उनको भी ज़रूर वॉच कीजिएगा और ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप भी। तो ये देखिए, इसी तरीके से हम पूरी पट्टियाँ तैयार कर लेते हैं। और ये देखिए, हमारा कितना खूबसूरत फ्लावर बन के तैयार हो गया है। अभी ये जो हमारी बॉटम का सेंटर है, अभी हम इसको देखिए इस तरीके से तिरछे में रखते हुए इस पर सिलाई लगा देंगे। तो ये जो इसका कॉर्नर है हमारा सेंटर में आएगा। तो अभी हमें नीचे की साइड में ढाई इंच ऊपर में इस तरीके से इस पीस को जो है अटैच कर देना है। तो ये देखिए, ये हमारा बिल्कुल सेंटर में आना चाहिए इसके कॉर्नर। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन के नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा, ताकि मैं जो भी नए वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
तो ये देखिए, ये हमने पीस तैयार कर लिया है इस पर अटैच करके और ये कितना खूबसूरत लग रहा है। अभी ये हमने सेम रेड कलर के स्क्वायर पीस लिए हैं टू बाई टू इंच के। अभी हम इनको इस तरीके से triangle शेप देंगे और इन सभी पीस को तैयार कर लेंगे triangle में। तो ये मैंने छोटा सा वीडियो बनाया है और आपको बहुत ही इजीली ये डिज़ाइन समझा रही हूँ। तो ये देखिए, हमने स्क्वायर पीस तैयार कर लिए हैं। अभी देखिए, हम डेढ़ इंच छोड़ते हुए नीचे की साइड में हम इन स्क्वायर पीस को जो ये हमारे triangle बनाए हैं इनको इस तरीके से हम अटैच कर देंगे। तो हमें ये थोड़े थोड़े ओवरलैप करके अटैच करने हैं इन सभी पीसेस को। तो ये देखिए, ये हमारा इस कलर का कॉम्बिनेशन बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, कॉन्ट्रास्ट कलर। आप जो भी चाहो कलर इसमें ऐड कर सकते हो। अभी हम इस तरीके से सामने की तरफ डबल फोल्ड करेंगे अपनी पट्टी को और इस तरीके से हम किनारी पर सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए, हम इसी तरीके से पूरी पट्टी में सिलाई लगा देते हैं। और अभी हम इसको इस तरीके से पीछे पलटा के एक टॉप स्टिच लगा देंगे ऊपर की तरफ। तो हमें धागा जो है सेम मैचिंग का लेना है, तभी हमारे डिज़ाइन में फिनिशिंग आएंगी। अभी ये हम सेम डार्क कलर की लेस ले रहे हैं, इसको हम इस तरीके से ऊपर की साइड में इसके जो है स्कैलप रखते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे। तो ये हमारा डिज़ाइन बन के तैयार है। और ये देखिए, ये डिज़ाइन कितना सिंपल, सोबर और खूबसूरत लग रहा है। तो इस डिज़ाइन को जो है आप अपनी स्लीव्स में भी बना सकते हैं और कुर्ती में भी बना सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो अभी गर्मियों का सीज़न है तो इस तरीके के डिज़ाइन आप बनाइए, बहुत ही खूबसूरत लगेंगे और इस तरीके के डिज़ाइन ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। तो मैं आपके लिए इजी से इजी तरीका लाती हूँ इस तरीके के डिज़ाइन का। तो मेरे चैनल को subscribe करके रखिए और rojana एक प्यारा सा डिज़ाइन सीखिए। तो thanks for watching.